आखिर कैसे बना एक किसान का लड़का एक साउथ कोरियन kpop इंडस्ट्री का पॉपुलर kpop idol? जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ हमारे bts के one of the famous member Kim Taehyung की, जिन्हें हम प्यार से वी बुलाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम डिटेल टू डिटेल जानेंगे कि आखिर वी एक फार्मर से कैसे बने bts के one of the famous member, जिन्हें आज उनकी आर्मी बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट करती है। वी ने अपनी इस जर्नी में काफ़ी कुछ खोया है, काफ़ी कुछ सहा है इस मुकाम को हासिल करने के लिए, जहां पर कुछ हेटर्स को सिर्फ इनकी सक्सेस नज़र आती है, लेकिन इस प्यारी सी स्माइल के पीछे का दुख कोई भी नहीं जानता। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। वी का जन्म 13 दिसंबर 1995 को साउथ कोरिया के शहर डेगू में हुआ था। वी को बचपन से ही अपनी फैमिली के साथ फार्मिंग करने का काफ़ी ज़्यादा शौक था। वी की फैमिली में उनके पेरेंट्स को छोड़कर उनकी एक छोटी बहन और उनका एक छोटा भाई भी है। वी एक काफ़ी पुअर फैमिली से बिलोंग करते थे। वी के पेरेंट्स को अपने ज़्यादातर टाइम फार्मिंग करने में गुजारते थे, इसलिए उनके पास अपने बच्चों के लिए टाइम बिल्कुल भी नहीं रहता था। वो अपने बच्चों के साथ टाइम गुजार ही नहीं पाते थे, यहाँ तक कि वो उनका ख्याल तक नहीं रख पाते थे। इसलिए उन्होंने एक फैसला लिया। उन्होंने डिसाइड किया कि वह वी को उसकी ग्रैंड मदर के पास भेज देंगे ताकि उनकी ग्रैंड मदर वी का ख्याल रख सके। अब वो एग्जैक्टली वी की नानी थी या फिर दादी, ये तो मुझे नहीं पता, बट we उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वह वी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी और वी अपनी ग्रैंड मदर से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वो हमेशा ही उनकी फार्मिंग करने में हेल्प करते थे। वी के ग्रैंड मदर का ये हमेशा से ही सपना था कि वी एक सुपरस्टार बने। वो वी को हमेशा से ही टीवी पर देखना चाहती थी। वी भी चाहते थे कि वह अपनी ग्रैंड मदर का सपना पूरा करे, इसलिए उन्होंने डांसिंग क्लास शुरू की। वी का एक काफ़ी अच्छा दोस्त भी था। वो दोनों ही उस टाइम नाइन्थ ग्रेड में थे। तब वी के फ्रेंड ने वी से कहा कि वह आज बिग हिट के ऑडिशन को देने के लिए जा रहे हैं और उसने वी को भी साथ में चलने के लिए कहा, इसलिए वी अपने फ्रेंड को सपोर्ट करने के लिए उसके साथ चले गए। एंड जब वी के फ्रेंड ने ऑडिशन दे दिया, तब वी के फ्रेंड ने वी को भी ऑडिशन देने के लिए कहा कि क्यों ना तुम भी ऑडिशन दो। तब वी ने अपने पेरेंट्स से इस बारे में पूछा और फिर परमिशन लेकर उन्होंने भी ऑडिशन को दे दिया। और लकीली वी एक ऐसे पर्सन थे जो पूरे डेगू शहर में अकेले ने बिग हिट के ऑडिशन को पास करा था और वह अकेले ही सिलेक्ट हुए थे। वी के दोस्त और फैमिली सभी वी के लिए काफ़ी खुश थे, लेकिन जब वी ने बिग हिट को एज अ ट्रेनी ज्वाइन किया तो वी को उधर काफ़ी ज़्यादा मिसट्रीट किया गया। वी को एज अ हिडन मेंबर रखा जाता था और उन्हें कोई भी वीडियोस में ब्लर कर दिया जाता था। 2012 में bts के सभी मेंबर ऑफिशियली अनाउंस कर दिए गए थे, सिर्फ वी को छोड़कर। जहां 2012 में सभी bts के मेंबर व्लॉग्स बनाया करते थे, वहीं वी पास में सिर्फ साइड में बैठकर उन्हें देखा करते थे। उन्हें कुछ भी करने के लिए अलाउ नहीं किया गया था।
तो उन्हें ऐसा लगता था कि शायद वो एक bts के मेंबर नहीं बन पाएंगे। वी उस कंपनी में काफ़ी अकेला महसूस करते थे क्योंकि उन्हें ज़्यादातर टाइम इग्नोर किया जाता था। लेकिन 2013 में यानी फाइनली दो साल बाद वी को as a BTS member announce किया गया और उन्होंने अपना फर्स्ट व्लॉग भी अपलोड किया। लेकिन क्योंकि वो इतने साल बाद bts मेंबर अनाउंस किए गए थे, उन्हें काफ़ी फैंस नहीं जानते थे। जब bts का फर्स्ट फैन मीटिंग हुआ था तो ऑलमोस्ट सभी फैंस ने वी को काफ़ी इग्नोर किया था। किसी भी फैन ने वी से बात तक नहीं करी थी। वो वी को इग्नोर करके बाकी मेंबर्स के पास जाते थे, जो भी वी के लिए काफ़ी ज़्यादा वर्स्ट फीलिंग थी। वी ने बताया कि जब भी उनकी फैमिली से कोई भी मेंबर उनसे मिलने आता था तो वो उनसे कहते थे कि मैं काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ, अब मुझे ये ट्रेनिंग वगैरह नहीं करनी, मुझे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मिसट्रीट किया जाता है, मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता, मेरा मन घर जाने का करता था। लेकिन फिर मुझे अपनी फैमिली का और अपनी दादी के सपनों के बारे में याद आता था और मैं अपने साथ हुए सभी बुरी चीज़ों को अपने एक बुरे सपने की तरह भूल जाता था। लेकिन यह सब उनके लिए इतना ज़्यादा आसान नहीं था क्योंकि वी उस टाइम सिर्फ सत्रह साल के थे और जब यहाँ तक कि उनके स्टाफ भी उनको काफ़ी ज़्यादा मिसट्रीट करते थे। वो वी से ऊंची आवाज़ में बात करते थे, लेकिन वी हमेशा ही चुपचाप सहनते थे, वो कुछ भी नहीं बोलते थे। फिर भी कई साल कड़ी मेहनत के बाद फाइनली 2016 में bts को अपना artist of the year award मिला था। लेकिन उस दिन वी की लाइफ का सबसे अच्छा दिन होने के साथ-साथ सबसे बुरा दिन भी था, क्योंकि उसी दिन वी की ग्रैंड मदर चल बसी थी और उस टाइम वी फिलीपींस में थे और वो लास्ट टाइम अपनी ग्रैंड मदर से मिल भी नहीं पाए थे, जिनके साथ वी चौदह साल तक रहे थे और उनकी वजह से वो आज इस मुकाम पर खड़े थे। वी उस कॉन्सर्ट में काफ़ी इमोशनल हो गए थे और रोने भी लगे थे। लेकिन आप ये सुनकर हैरान हो जाओगे कि उस टाइम भी हेटर्स ने वी की ग्रैंड मदर की डेथ का मजाक उड़ाया था, जो टाइम वी के लिए काफ़ी मुश्किल था। लेकिन उन हेटर्स की बोलती तब बंद हो गई थी जब 2017 के मोस्ट हैंडसम मैन की लिस्ट में वी टॉप वन पर आए थे। यहाँ तक कि वी 2018, 2020 एंड 2021 एंड पिछले साल 2022 को भी वो वर्ल्ड के मोस्ट हैंडसम मैन की लिस्ट पर टॉप पे थे। लेकिन वी ने फिर भी एक इंटरव्यू में बताया था कि उनकी लाइफ में काफ़ी बुरा टाइम उन्होंने झेला है। वो गॉड पर काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते हैं और वो हमेशा ही प्रे करते हैं कि उनके साथ हमेशा ही सब कुछ सही हो। वी ने बताया था कि वो बहुत बार डिप्रेशन का शिकार भी हो चुके हैं। एंड आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि वी को ऑलमोस्ट सभी फीमेल आइडल्स के साथ चीप किया गया है और उनकी फेक एडिट्स को बनाया गया है, जिससे होता ये है कि उन फीमेल आइडल्स के फैंस वी को काफ़ी ज़्यादा हेट करते हैं, जबकि इसमें वी की कोई भी गलती नहीं होती थी। एंड आपने ये नोटिस ज़रूर किया होगा कि वी कुछ सालों से काफ़ी ज़्यादा साइलेंट नज़र आ रहे हैं, वो हमेशा ही गुमसुम रहते हैं। आपने देखा होगा कि पहले भी वे काफ़ी ज़्यादा फनी और मज़े में रहते थे, लेकिन आजकल वो काफ़ी ज़्यादा सीरियस रहते हैं।
वी ने अपने काफ़ी सोलो सॉन्ग्स भी रिलीज़ किए हैं, जिसमें से snow flower, winter bear, inner child और भी बहुत सारे। वी ने बताया है कि उन्हें ज़्यादातर टाइम bts मेंबर्स के साथ बिताना पसंद है, क्योंकि वह हमेशा ही उनकी फैमिली की कमी को पूरा करते हैं और उनको फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं। वी ने बताया है कि bts के सभी मेंबर उन्हें काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं, उन्हें हमेशा सपोर्ट करते हैं। तो ये थी हमारे bts के मेंबर वी की life story. I hope कि आपको इस स्टोरी से कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। वेल, हमें इस स्टोरी से ये सीखने को मिलता है कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। अगर हमारी लाइफ में बुरा टाइम आता है तो इसी के साथ साथ हमारी लाइफ में अच्छा भी टाइम ज़रूर आएगा और हमें उस चीज़ का वेट करना चाहिए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से कर देना। तो मिलते हैं हमारी अगली न्यू वीडियो में।